तो एक फायर ब्रिगेड वाले व्यक्ति को एक लेडी का कॉल आया। एक लेडी ने कॉल किया रात को दो बजे। रात को दो बजे लेडी ने इसे कॉल किया। ये कौन है? फायर ब्रिगेड वाला बंदा। और लेडी ने बोला कि मैं मैं किसी घर के अंदर फंसी हुई हूं और किसी ने मेरे सर पर चोट मारी है, मतलब हमला किया है पीछे से, तो मुझे बचा लो वरना कुछ समय के अंदर मैं मर जाऊंगी। हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Purushottam Agarwal, CA inter और ca final में costing सब्जेक्ट का फैकल्टी। ये एक यूट्यूब video series है जिसके अंदर हम strategic cost management and performance evaluation की theories, models and case studies को कवर कर रहे हैं। चैप्टर नंबर नौ तक हम ऑलरेडी यूट्यूब पर अपलोड कर चुके हैं। हर सेशन ऑन एन एवरेज एक घंटे का होता है। बहुत डिटेल में प्रैक्टिकली हर कॉन्सेप्ट को लिंक करते हुए, ये समझते हुए कि उसका प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन क्या है, इसको हम कर रहे हैं बहुत ही डेप्थ के अंदर, बहुत ही डिटेल के अंदर। तो अगर आप पहले पहले नौ चैप्टर अभी तक आपने नहीं देखे हैं तो यूट्यूब पर सर्च मारेंगे तो आपको मिल जाएंगे पहले नौ चैप्टर्स, तो वो भी आप देख लीजिए हमारे चैनल पर जाकर। और चैप्टर नंबर दस से भी आप कंटिन्यू कर सकते हैं। इस बात की मेरी गारंटी है कि अगर आप पहली बार भी चैप्टर दस सीधे देख रहे हैं तब भी आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, इस बात की मेरी गारंटी है। और वो स्टूडेंट जो शुरू से इस यूट्यूब video series को फॉलो करते आ रहे हैं वो तो कंटिन्यू करेंगे ही, क्योंकि वो ऑलरेडी सारे लेक्चर कर चुके हैं। स्टडी मैट से कर रहे हैं पूरी की पूरी video series, तो चैप्टर नंबर दस स्टडी मैट का निकाल लीजिए और चैप्टर का नाम है strategic analysis of operating income. Strategic analysis of operating income करते हैं इसकी शुरुआत। सबसे पहले बात करेंगे इस चैप्टर में हम पढ़ने क्या वाले हैं। तो देखिए, क्लास इलेवेंथ, क्लास ट्वेल्थ, वहीं से आप ये जान चुके थे कि कैसे एक एंटिटी का प्रॉफिट निकाला जाता है, कैसे बनता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, ये बात तो आप जानते ही हैं। तो इसमें हम क्या करने वाले हैं, एंटिटी के उसी प्रॉफिट को एनालाइज करने वाले हैं, एंटिटी के उसी प्रॉफिट को एनालाइज करने वाले हैं और चेक करने वाले हैं कि हमारी स्ट्रेंथ क्या है, क्या हमने पिछले साल के कंपैरिजन में ग्रो किया, यानी कि पिछले साल के कंपैरिजन में क्या हमारी एंटिटी का प्रॉफिट बढ़ा, और अगर बढ़ा तो वो रीजन क्या है जिनकी वजह से बढ़ा। अगर एक बार मालूम पड़ जाए कि ये पांच काम हमने किए हैं जिससे प्रॉफिट को बढ़ा है, तो एंटिटी उन पांच काम को करते रहने पर जोर देगी, क्योंकि एंटिटी को मालूम पड़ गया ये वो पांच काम हैं जिन्हें करने से कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी में इंक्रीज हुआ है। इसी को बोलते हैं एनालिसिस ऑफ ऑपरेटिंग इनकम। ध्यान देना, analysis of operating income, operating income को एनालाइज करना, रीजंस को आइडेंटिफाई करना कि वो कौन से कारण हैं जिनकी वजह से प्रॉफिट बढ़ा।
इसको मैं अगर रिवर्स कर दूं तो इसमें यह भी पढ़ते हैं कि अगर प्रॉफिट गिर गया तो वो कौन से कारण हैं जिनकी वजह से प्रॉफिट में गिरावट आई। अगर एंटिटी को यह पता पड़ जाए कि प्रॉफिट में गिरावट आने के पीछे ये चार रीजन हैं, तो एंटिटी उन रीजंस को इंप्रूव कर देगी, उन रीजंस को रिमूव कर देगी और प्रॉफिट बढ़ जाएगा। जैसे इसको मैं आपसे लिंक करके बोलूं कि अगर आज आपने पढ़ाई की 10 घंटे 12 घंटे, तो आइडेंटिफाई करो उन रीजंस को जिनकी वजह से आज आप 10 से 12 घंटे की पढ़ाई कर पाए। अगर आपको मालूम पड़ गया कि ये वो 4 या 5 रीजन हैं जिनकी वजह से पढ़ाई करने में आपको मजा आ रहा है, आपको मालूम ही नहीं पड़ा कब 10-12 घंटे आपने पढ़ाई कर ली, तो ऐसा पता करने के बाद उन रीजंस को आप पकड़ के चलोगे, फिर आप उन रीजंस को इंश्योर करोगे कि वो बने रहें। यानी कारण क्या है सफल होने का या कारण क्या है एंटिटी के फेल होने का। अगर ये कारण कंपनी को समझ में आ जाए, अगर ये रीजन कंपनी को समझ में आ जाए, तो कंपनी को फायदा ही होने वाला है। अगर पहले नुकसान में थी, रीजन समझ में आ गया तो आगे फायदा होगा। अगर प्रॉफिट बढ़ गया है, रीजन समझ आ गया तो आगे और प्रॉफिट बढ़ेगा। यानी कि इनकम को एनालाइज करने से फायदा ही होने वाला है। आप 10-12 घंटे आज क्यों पढ़ पाए, रीजंस को एनालाइज करने से आपको फायदा ही होने वाला है, फायदा ही होगा। और कभी आप कम पढ़ पाए, 4 घंटे, 3 घंटे, 2 घंटे, 5 घंटे, तब भी एनालाइज करो वो कौन से रीजन है जिनकी वजह से आज आप कम पढ़ पाए, और कोशिश करो कि भविष्य में वैसे दोबारा रीजन जनरेट ना हो, वैसे रीजंस को आप रिमूव कर दो, उनको हटा दो कारणों को कि क्यों नहीं पढ़ पाए। एग्जाम्पल के लिए आपको मालूम पड़ गया कि आज मैं इसलिए नहीं पढ़ पाया क्योंकि मैं चीज़ों को रट रहा था, मैं चीज़ों को रट रहा था, और रटने पर बहुत ज़्यादा एनर्जी भी लगती है और मज़ा भी नहीं आता। तो आप नेक्स्ट टाइम क्या करोगे, आप रटने के साथ साथ समझने पर भी जोर दोगे, चीज़ों को प्रैक्टिकली समझने की कोशिश करोगे। और जब एक बार प्रैक्टिकली समझते हुए किसी भी काम को आप करोगे तो आपको पढ़ाई करने में मजा आएगा और आप देखोगे कि आपका आउटपुट ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा, आपको उसके लिए एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं करने पड़ेंगे। तो यही काम एंटिटी भी करती है। तो आपके मन में सवाल आ रहा होगा, सर पिछले साल अगर 10 लाख का प्रॉफिट कमाया और इस साल 15 लाख का प्रॉफिट कमाया, तो हमें तो पता पड़ गया कि हमने 5 लाख का एक्स्ट्रा प्रॉफिट कमाया। अच्छा, 5 लाख का एक्स्ट्रा प्रॉफिट क्यों कमाया? क्योंकि हमने सेल की, इस बार नंबर ऑफ यूनिट्स ज्यादा बेची। तो सर रीजन तो हमें मालूम है। तो फिर इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं? आपने number of units extra sale की क्यों, इसके पीछे क्या रीजन है? देखा आपने, प्रॉफिट बढ़ गया क्योंकि सेल ज्यादा की। सेल ज्यादा क्यों हुई इसका रीजन पता करो, क्योंकि सेल ज्यादा क्यों हुई अगर इसका रीजन आपने पता कर लिया तो आप अगली बार से हर साल उस रीजंस को मेंटेन रखोगे, उन रीजंस को इंश्योर करोगे कि बने रहे।
एग्जाम्पल के लिए आपको मालूम पड़ा कि आपका प्रोडक्ट आपके कॉम्पिटिटर्स के प्रोडक्ट से थोड़ा डिफरेंट है, आपके प्रोडक्ट में मिलने वाले फीचर्स आपके कॉम्पिटिटर के सिमिलर प्रोडक्ट में मिलने वाले फीचर्स से अच्छे हैं, तो आपको ये पता पड़ गया कि भाई मेरे प्रोडक्ट के अंदर जो फीचर्स हैं कॉम्पिटिटर वो फीचर्स दे नहीं पा रहा है, तो बस इन फीचर्स को बनाए रखना ही आपकी सुपर प्रॉफिट कमाने का इंडिकेशन है। आप भविष्य में मोटा मुनाफा कमाते रहोगे। तो ये था एक रीजन आइडेंटिफाई करना। अच्छा, बड़े स्केल पर जब प्रॉफिट बढ़ गया, जब आपका स्केल बढ़ाने से प्रॉफिट बढ़ गया, तो आप चेक करो कि सेल बढ़ने का कहीं कारण ये तो नहीं कि हम लो प्राइस पर बेचते हैं, यानी कि कम सेलिंग प्राइस पर बेचना क्या हमारे लिए बेस्ट स्ट्रेटजी है? अगर कम प्राइस पर बेचने से प्रॉफिट बढ़ा है तो आप समझ जाओगे कि हाँ भैया, लो कॉस्ट स्ट्रेटेजी हमारे लिए बेस्ट स्ट्रेटेजी है। तो कुल मिलाकर दो प्रकार की स्ट्रेटेजी जो हमने चैप्टर नंबर वन में पढ़ी थी, एक एंटिटी फॉलो करती है। स्ट्रेटेजी का नाम है लो कॉस्ट स्ट्रेटेजी और दूसरी है प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन स्ट्रेटेजी। अच्छा, पहली वाली स्ट्रेटेजी क्या बोलती है? इतनी कम कॉस्ट पर बनाओ, इतनी कम कॉस्ट पर बनाओ कि आपका सेलिंग प्राइस, आपका सेलिंग प्राइस कॉम्पिटिटर के कॉस्ट से कम हो। आप इतनी कम कॉस्ट पर बनाओ कि आपका सेलिंग प्राइस कॉम्पिटिटर की कॉस्ट से कम हो, तो सुपर प्रॉफिट कमाएंगे, प्रॉफिट में इंक्रीज आ जाएगा। आपको मालूम पड़ गया कि ये तरीका कारगर है, तो उस तरीके को करते रहो। कब तक? जब तक कॉम्पिटिटर मैदान छोड़कर ना भाग जाए। यहां पर एग्जांपल ले लो आप जियो कंपनी का। जियो कंपनी ने Jio internet, Jio fibre internet एक ऐसे कम प्राइस पर मार्केट में लॉन्च कर दिया कि कॉम्पिटिटर की प्राइस से कम था, और वो प्राइस क्या था? शुरुआत में जीरो। शुरुआत के अंदर जियो फाइबर इंटरनेट लगवाने पर कोई चार्जेस देने ही नहीं पड़ते थे, फ्री में, जीरो प्राइसिंग। धीरे धीरे फोर जी इंटरनेट सर्विसेज देकर जियो ने पूरी मार्केट को कैप्चर कर लिया। और आज हालत यह है कि एयरटेल आइडिया सोच रहे हैं कैसे अपने कस्टमर को हम रिटेन कर पाएं। उनके पास है टू जी थ्री जी सर्विसेज। तो इस बात को करके अब क्या करा जियो ने, पूरी मार्केट को कैप्चर कर लिया। कुछ टाइम बाद एयरटेल आइडिया मार्केट से गायब हो जाएंगे। रीजन क्या है उसका? एक तो जियो की कम प्राइसिंग पॉलिसी और दूसरा प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन। वो दे रहे हैं टू जी थ्री जी और इन्होंने सीधे फोर जी दे दिया और फाइव जी भी लॉन्च कर चुके हैं। तो लो कर लो बात, प्रोडक्ट भी हाई क्वालिटी का और ऐसे रेट पर कि कॉम्पिटिटर कॉम्पीट ही नहीं कर सकता। तो भाई साहब मोनोपोली क्रिएट हो गई है, और एक बार अगर मोनोपोली क्रिएट हो जाए तो मोटा मुनाफा कमाने से दुनिया की कोई ताकत आपको रोक नहीं सकती।
तो यह है स्ट्रेटेजिक एनालिसिस, स्ट्रेटेजी का एनालिसिस। अब जब इन दोनों एनालिसिस को हम आपस में जोड़ देते हैं, सर कौन से दो एनालिसिस? पहला एनालिसिस स्ट्रेटेजी एनालिसिस, दूसरा analysis analysis of operating income. जब इन दोनों को हम जोड़ देते हैं तो चैप्टर का नाम बन जाता है strategic analysis of operating income. जो इनकम आपने कमाई, उस इनकम को कमाने के पीछे क्या रीजन है, ऐसा आपने क्या किया है कि आपका प्रॉफिट बढ़ गया, या ऐसे अपनी कौन सी गलती कर दी कि आपका प्रॉफिट घट गया। उन रीजंस को ढूंढो और रीजंस को रिमूव कर दो। <coughs> जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए एक स्टूडेंट है, एक स्टूडेंट है, फर्स्ट अटेम्प्ट के अंदर फेल हो गया, मान लीजिए फेल हो गया, नहीं ला पाया क्वालिफाइंग मार्क्स, तो अब क्या करें, दोबारा से मेहनत चालू कर दे? बिल्कुल, लेकिन मेहनत चालू करने से पहले उसको ये पता होना चाहिए कि उसने गलती कहां पे की है ना, उसने गलती कहां पे की, यानी analysis of marks, strategic analysis of marks. तो उसने देखा कि चार सब्जेक्ट उसने एग्जाम में दिए थे, पेपर दिया था, पहले सब्जेक्ट में नंबर आए मान लो तीस, दूसरे में आए पचास, तीसरे में आए पचपन और चौथे में आए आपके अट्ठावन, फिफ्टी एट। अब बताओ फेल क्यों हो गया वो? सिर्फ इसके कारण, वरना तो वो पास था। क्यों? Forty percent individual, fifty percent overall, तो फिफ्टी, फिफ्टी फाइव, फिफ्टी एट पास था, लेकिन फेल क्यों हो गया? सिर्फ पहले वाले पेपर के चक्कर में। तो अब वो क्या करे, जब अगली बार वो प्रिपरेशन करता है तो उसे अपना आधे से ज्यादा टाइम इस पेपर वन को देना पड़ेगा। मार्क्स का एनालिसिस क्या बोलता है कि ये पेपर कमजोर रह गया, ये पेपर कमजोर रह गया। अच्छा बच्चा बोले सर ये पेपर मेरा कमजोर नहीं है, एग्जाम के अंदर पूरा पेपर ही नहीं कर पाया मैं, आता मुझे सारा है, एग्जाम में पूरा पेपर नहीं कर पाया। अच्छा, तो रीजन फिर चेंज हो गया। पहले रीजन क्या था कि पहला पेपर कमजोर है, इसकी तैयारी ढंग से करो, बाकी दिन को रिवाइज करते रहो, अगली बार पास हो जाओगे। लेकिन दूसरा बच्चा जो भी फेल हो गया था, सेम मार्क्स थे, उसने बोला कि सर तैयारी तो मेरी पूरी है, एग्जाम के अंदर पेपर पूरा नहीं कर पाया, कहीं ना कहीं प्रॉब्लम रह गई, पेपर ही पूरा नहीं हुआ। अब उसे क्या करना है? तो उसको मैं ये नहीं बोलूंगा कि आप इसको ज्यादा टाइम दो पढ़ाई करने में, दोबारा क्वेश्चन बना के देखो, नहीं, मैं इस स्टूडेंट को बोलूंगा कि भैया अब आप क्या करो, एग्जाम पेपर घर पे बैठ के सॉल्व करो, अपनी स्पीड को बढ़ाओ, अपना पेपर मंगाओ icai से, चेक करो कि किस क्वेश्चन को करने में सबसे ज्यादा वक्त लग गया आपको और वो क्यों लगा।
पहले कौन से क्वेश्चन आपको करने चाहिए थे, पहले पंद्रह मिनट के अंदर आपको क्या प्लानिंग कर लेनी चाहिए थी कि किस सीक्वेंस में क्वेश्चन करने हैं, क्या आप वो कर पाए। तो रीजन अलग तो एक्शन अलग, रीजन अलग तो एक्शन अलग। तो यही है ये चैप्टर। अब क्योंकि ये एंटिटी की बात करता है तो ये इनकम की बात करता है, तो इनकम को एनालाइज करना और साथ में स्ट्रेटेजीज को भी एनालाइज करना, ये इस चैप्टर की थीम है जिसके ऊपर ये पूरा चैप्टर आधारित है। आगे बढ़ते हैं जी। प्रॉफिटेबिलिटी एनालिसिस ये मैं आपको बता चुका हूं। हाँ जी, आ जाइए इस टॉपिक के ऊपर, strategic profitability analysis. Strategic profitability analysis, इसमें करने क्या वाले हैं हम, ध्यान देना चाह रहा हूं। ये रहा प्रीवियस ईयर और ये रहा करंट ईयर। इनकम को हम अलग अलग तरीके से एनालाइज करेंगे, मल्टीपल तरीके हैं। कंपनी को कौन सा तरीका ज्यादा अच्छा लगता है, सुटेबल लगता है, उसके हिसाब से कंपनी मेथड को चूज करेगी। देखो, आपको तीनों तरीके पहले ब्रीफ कर देता हूं। एक तरीका तो यह है जो अभी हम पढ़ेंगे, इस तरीके के अंदर, ये पहला तरीका है। इस तरीके के अंदर हम, इस तरीके के अंदर हम पिछले साल से कंपेयर करेंगे और डिफरेंस इन प्रॉफिट को तीन पैरामीटर पर तोड़ेंगे, growth parameter, price recovery parameter and productivity parameter. इन तीनों का मीनिंग अभी डिटेल में समझेंगे, बिल्कुल प्रैक्टिकल, एक आम लैंग्वेज के अंदर, ले, लेमैन के लैंग्वेज के अंदर। यह पहला तरीका कि प्रॉफिट में इंक्रीज हुआ या प्रॉफिट में डिक्रीज हुआ, तो भाई वो जो चेंज आया प्रॉफिट के अंदर उसके कारण क्या है। कंपनी को अगर कारण समझ में आ गए तो ठीक कर लेंगे उसको। अगर प्रॉफिट ज्यादा हुआ है, कारण समझ में आ गए, तो कारण को मेंटेन रखो, इंश्योर करो कि ये कारण बने रहे। अगर लॉस हो गया तो पता करो क्यों, क्यों, क्यों लॉस हो गया, तो मालूम पड़ा कि कुछ कारण है, कुछ गलतियां कर दी, तो गलतियों को आप ठीक कर दो, है ना। तो यह है पहला तरीका। दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका है प्रोडक्ट वाइज प्रॉफिट को ब्रेक कर देना, प्रोडक्ट वाइज प्रॉफिट को ब्रेक कर देना। आपको बताता हूं मैं दूसरा तरीका, ध्यान देना, मैं यहां पर अभी सिर्फ आपको एक इंट्रोडक्शन दे रहा हूं, डिटेल में इसकी बात करेंगे। मान लीजिए एक व्यक्ति दो प्रोडक्ट बनाकर बेचता है। कितने प्रोडक्ट? दो प्रोडक्ट बनाकर एक व्यक्ति बेचता है। तो नॉर्मली क्या होगा, वो लिखेगा सेल, तो मान लो दोनों की मिलाकर सेल है सौ रुपए, माइनस कर दिया वेरिएबल कॉस्ट साठ रुपए और माइनस कर दिया फिक्स कॉस्ट साठ रुपए, लॉस आ गया बीस रुपए। तो पहला वाला तरीका क्या बोलता था कि पिछले साल से कंपेयर करो, पिछले साल से कंपेयर करो, डिफरेंस के रीजंस को आइडेंटिफाई करो। दूसरा तरीका क्या बोलता है? दूसरा तरीका बोलता है बीस रुपए का नुकसान है। अच्छा, लेमैन क्या करेगा ये बताओ, ले मैन सोचेगा नुकसान हो रहा है भैया, दुकान को बंद कर दो, नुकसान हो रहा है दुकान को बंद कर दो। बंद करने से पहले प्रॉफिट को एनालाइज करो। कैसे? देखो ये रहा ए, ये रहा बी, दोनों की सेल लिखो अलग अलग। तो मान लो इसकी सेल है अस्सी रुपए और इसकी सेल है बीस रुपए। देख रहे हैं आप, अस्सी प्लस बीस बराबर सौ। अच्छा वेरिएबल कॉस्ट मान लो इसकी भी तीस रुपए है और इसकी भी तीस रुपए है, ठीक है। अच्छा अब बात करते हैं फिक्स कॉस्ट की। फिक्स कॉस्ट के अंदर है मान लो वेयर हाउस का रेंट। क्या है? वेयर हाउस का रेंट, सिर्फ एक ही खर्चा वेयर हाउस का रेंट, जहां पर ये माल को रखते हैं। और सपोज करो इसका एरिया है 600 स्क्वायर फीट। कितना एरिया है? 600 स्क्वायर फीट। यानी कि जो ये वेयर हाउस है ये 600 स्क्वायर फीट इसका एरिया है और यहां पर ये दुकानदार अपने माल को रखता है, ठीक है। अच्छा अब मैं आपको बताता हूं कि 600 जो 60 रुपए का वेयर हाउस का रेंट है उसे मुझे दोनों प्रोडक्ट में बांटना है। और सुनो मेरी बात, product A on an average महीने में 200 स्क्वायर फीट जगह यूज करता है और बी 400 स्क्वायर फीट जगह यूज करता है। क्या मतलब? 600 स्क्वायर फीट में 200 स्क्वायर फीट तो यूज करता है प्रोडक्ट ए और 400 स्क्वायर फीट यूज करता है प्रोडक्ट बी। तो बताओ जरा लॉजिकली बताना, 60 रुपए का ये जो रेंट है 600 स्क्वायर फीट के लिए, तो क्या दोनों को बराबर बांट दूं 30-30 या फिर एरिया में बांटूं? आप बोलोगे सर एरिया में बांटो, तो ये हो जाएगा 20 रुपए और ये हो जाएगा 40 रुपए। ठीक बोला मैंने। अब निकालो जरा प्रॉफिट और लॉस। तो 30 और 20 50, 50 माइनस 80 तो ये आ गया 30 रुपए का प्रॉफिट। अच्छा 40 और 30 70 माइनस कर दो 20, ये आ गया 50 रुपए का लॉस। अब बताओ भाई, इनकम को प्रोडक्ट वाइज एनालाइज करने से ये पता पड़ गया कि भाई साहब प्रोडक्ट ए तो प्रॉफिटेबल है, नुकसान वाला तो प्रोडक्ट बी है। तो अगर बंद ही करना है ना तो प्रोडक्ट बी को बेचना बंद करो, प्रोडक्ट बी में नुकसान है। और कुछ देर पहले ये भाई साहब क्या बोल रहे थे कि दुकान को ही बंद कर दो यार, 20 रुपए का नुकसान हो रहा है। तो ये फायदा है एनालिसिस का, ऑपरेटिंग इनकम को एनालाइज करने का। यह है तरीका नंबर 2, इसे बोलते हैं डायरेक्ट प्रोडक्ट प्रॉफिटेबिलिटी। क्या बोलते हैं? डायरेक्ट प्रोडक्ट प्रॉफिटेबिलिटी। यह है तरीका नंबर 2। अच्छा तरीका नंबर 3 क्या है? तो लो भाई तरीका नंबर 3 भी आपको बता देता हूं मैं। तरीका नंबर 3 है कस्टमर profitability analysis, customer profitability analysis. आपके मन में सवाल आ रहा होगा, सर हमने डायरेक्ट प्रोडक्ट प्रॉफिटेबिलिटी में प्रोडक्ट वाइज प्रॉफिट निकाला है, तो क्या कस्टमर प्रॉफिटेबिलिटी एनालिसिस में हम कस्टमर वाइज प्रॉफिट निकालेंगे? हाँ, कस्टमर वाइज। सर ये तो बड़ा मुश्किल काम है। हाँ मुश्किल काम है, लेकिन अगर इस काम को बैंक कर ले तो बैंक को फायदा होता है। तो काम भले ही मुश्किल क्यों ना हो, अगर फायदे का है तो कर लेना चाहिए। अच्छा, बैंक क्या करता है? बैंक जब अपने क्रेडिट कार्ड कस्टमर को इशू करता है तो वो चेक करता है कि उसका जो कस्टमर है, उसका जो कस्टमर है वो किस कैटेगरी में आता है। नॉर्मली बैंक अपने सभी क्रेडिट कार्ड कस्टमर को चार कैटेगरी में तोड़ देता है, चार कैटेगरी में। ये कौन है? Credit card customer, credit card customer. तो अपने सभी कस्टमर्स को चार कैटेगरी में तोड़ देता है। कैसे? पहली कैटेगरी में रखता है उन कस्टमर्स को जो इनके एग्जीक्यूटिव को बार-बार परेशान नहीं करते। ध्यान देना बात को, बड़ी गहरी बात है। जब भी बैंक क्रेडिट कार्ड ऑफर करता है तो नॉर्मली शुरुआत में ये बोलते हुए आपको ऑफर करेगा कि इसके अंदर कोई चार्ज नहीं है, आपने इतने की शॉपिंग की, आपको इतने पॉइंट्स मिलेंगे, और जगह-जगह उन क्रेडिट कार्ड से खरीदने पर डिस्काउंट मिलेगा आपको। जैसे कहीं थिएटर हॉल में गए तो पता पड़ा जी अगर आपने आईसीआईसीआई बैंक के क्रेडिट कार्ड से पेमेंट किया तो टेन परसेंट का कैशबैक है। तो ऐसी बहुत सारी स्कीम आपको बताएंगे और आपको क्रेडिट कार्ड देना चाहेंगे। अच्छा, जो जीरो चार्जेस हैं वो सिर्फ एक साल के लिए होते हैं। जीरो चार्जेस सिर्फ एक साल के लिए होते हैं। एक साल के बाद, एक साल के बाद चार्ज लगना चालू हो जाता है। अच्छा, बैंक जब चाहे तब अपनी कंडीशन चेंज कर सकता है। हाँ जी, साइन करवाते हैं वो आपसे कि जब मैं चाहूं तब अपनी टर्म्स एंड कंडीशन चेंज कर सकता हूं। तब हुआ क्या कि मिस्टर राम को, जो कि एक पीएसयू कंपनी के अंदर सीए बनने के बाद जॉब कर रहे थे और एक लाख रुपए पर मंथ कमा रहे थे, सरकारी कंपनी में काम करते हैं, एक लाख पर मंथ कमाते हैं, इनको आईसीआईसीआई बैंक ने क्रेडिट कार्ड ऑफर कर दिया। इन्होंने ले लिया, यार चीज फायदे की है, जेब से कुछ लगना नहीं और कहीं से कुछ खरीदोगे तो कैशबैक अलग मिलेगा। इन्होंने क्रेडिट कार्ड ले लिया, एक साल तक कोई चार्ज नहीं लगा। एक साल के बाद बैंक ने इनके क्रेडिट कार्ड में पांच सौ रुपए का चार्ज लगा दिया, फाइव हंड्रेड रुपीज का चार्ज लगा दिया। अब बताओ जरा, मिस्टर राम, मिस्टर राम क्या बैंक के एग्जीक्यूटिव को फोन मिलाकर उससे झगड़ा करेंगे या पांच सौ रुपए को रिफंड करने के लिए बोलेंगे, रिवर्स करने के लिए बोलेंगे? सोच के बताओ जरा।
डिपेंड करता है। अगर उस एक साल में मिस्टर राम को उस क्रेडिट कार्ड से बेनिफिट हुए हैं, जैसे अगर साल में पाँच छः बार भी मूवी देखने गए हैं और उनको टेन टेन परसेंट का कैशबैक मिला, उन्होंने कहीं से कुछ ऑनलाइन ऑर्डर किया, वहाँ पर उस क्रेडिट कार्ड को यूज़ करने में कुछ कैशबैक मिला, हाँ कभी पैसे की रिक्वायरमेंट हो गई, वहाँ से क्रेडिट कार्ड से कुछ पैसा निकालने का ऑप्शन मिला और उन्होंने उसको अवेल किया, इतने सारे बेनिफिट अगर मिस्टर राम को मिल गए तो पॉसिबिलिटी है कि पाँच सौ रुपये लग जाने के बाद भी मिस्टर राम बैंक को फोन नहीं करेंगे, बोलेंगे क्या बुराई है, पाँच सौ रुपये लग भी गए तो क्या, अभी अगले महीने मूवी देखने जा रहे हैं, घर के पाँच मेंबर जाएंगे, इतना तो कैशबैक के रूप में मिल जाएगा, अरे छोड़ो छोड़ो। ये कस्टमर बैंक के लिए अच्छा है, यानी कि बैंक ने पाँच सौ रुपये लगाए, कुछ नहीं बोले, अगले साल हजार रुपये लगाएंगे, कुछ नहीं बोलेंगे, फिर पंद्रह सौ लगाएंगे, कुछ नहीं बोलेंगे। तो बैंक ऐसे कस्टमर को हाई प्रॉफिटेबल कस्टमर मानता है, हाई प्रॉफिटेबल कस्टमर। अच्छा, ये एक सेगमेंट है कस्टमर्स का। अब बात करते हैं मिस्टर श्याम की। मिस्टर श्याम जो बाइक मैकेनिक है, कौन है ये? बाइक मैकेनिक, बाइकों को रिपेयर करते हैं। किसी का टायर पंचर हो गया, कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम आ गई, क्लच में गड़बड़ हो गई, ब्रेक काम नहीं कर रहा, उसको ये ठीक करते हैं, बाइक मैकेनिक है। और जब ये राम के दोस्त भी हैं, अच्छा राम ने इनको बताया कि यार क्रेडिट कार्ड लेने से बड़े फायदे हैं भैया, टेन परसेंट कैशबैक मिल जाता है थिएटर के अंदर, कपड़े खरीदो ten percent cashback, flight ticket book करो टेन परसेंट कैशबैक, बड़े बड़ा मजा आता है यार। तो राम की बात सुनकर श्याम बैंक के पास पहुंचा और श्याम ने भी क्रेडिट कार्ड इशू करवा लिया। अब हुआ क्या, वही सेम काम बैंक ने अगले साल किया, श्याम को पाँच सौ रुपये खर्चे के रूप में ऐड कर दिए कि ये पाँच सौ रुपये इस साल का मेंटेनेंस चार्ज है। भाई साहब श्याम तिलमिला गया। श्याम बोला पूरे साल में इस क्रेडिट कार्ड को जेब में रखा है मैंने, इस्तेमाल नहीं किया, कोई बेनिफिट तक नहीं मिला इसका। ये बोलता है थिएटर में जाके पहले पाँच सौ रुपये खर्च करो फिर पचास रुपये दूंगा। और श्याम को लगता है वेस्टेज ऑफ मनी, क्योंकि श्याम की इनकम कम है, श्याम की इनकम कम है, तो वो उसे लगता है कि यार थिएटर में जाओ, जो मूवी मैं घर बैठे देख सकता हूँ नेटफ्लिक्स पर, उसको वहां पर जाके देखूं, पाँच सौ रुपये दूं, पाँच सौ रुपये के पॉपकॉर्न खाऊं, हज़ार रुपये खर्च करूंगा तो पचास रुपये मिलेंगे, और वही काम घर पे दो ढाई सौ रुपये में आराम से हो सकता है, तो मैं क्यों साढ़े सात सौ रुपये फालतू खर्च करूं। तो श्याम ने पूरे साल में क्रेडिट कार्ड से कोई बेनिफिट नहीं लिया। तो बताओ पाँच सौ रुपये खर्चे के रूप में जब बैंक चार्ज करेगा तो क्या श्याम खुश होगा या दुखी? दुखी हो जाएगा। अब श्याम क्या करेगा, श्याम बैंक के एग्जीक्यूटिव को फोन करेगा, बोलेगा भैया पाँच सौ रुपये या तो रिवर्स कर दो वरना मेरा कार्ड कैंसिल कर दो। अब देखो बैंक ने एक उम्मीद पर मिस्टर श्याम को एक क्रेडिट कार्ड भेजा था, कि अगले साल इस कस्टमर से मुनाफा कमाऊंगा, लेकिन श्याम ने क्या दिखा दी? रेड सिग्नल। बोले कार्ड कैंसिल करो भैया, मुझे नहीं चाहिए आपका क्रेडिट कार्ड, वरना मैं इसे फाड़ के काट के फेंक दूंगा। बैंक ने बोला अरे भैया काट के फाड़ के मत फेंकना, हम आपके पाँच सौ रुपये को रिवर्स कर रहे हैं, एक साल और ट्राई करते हैं। अब बताओ ये कस्टमर बैंक के लिए प्रॉफिटेबल है, लीस्ट प्रॉफिटेबल है, नॉन प्रॉफिटेबल है? भाई साहब नॉन प्रॉफिटेबल है ये। अब बताओ क्या बैंक ऐसे कस्टमर्स को भविष्य में क्रेडिट कार्ड इशू करना चाहेगा? नहीं। तो बैंक ने क्या किया, बैंक ने कस्टमर वाइज प्रॉफिट निकाला, यानी जो प्रॉफिट बैंक ने पूरे साल में क्रेडिट कार्ड डिपार्टमेंट से कमाया है उस इनकम को चार कैटेगरी में तोड़ा। कस्टमर ए कैटेगरी वालों से कितना प्रॉफिट कमाया, बी कैटेगरी वालों से कितना प्रॉफिट कमाया, सी कैटेगरी वालों से कितना प्रॉफिट कमाया और डी कैटेगरी वालों से कितना प्रॉफिट कमाया। और साल के आखिरी में बैंक को पता पड़ा कि डी कैटेगरी वाले जो डी कैटेगरी वाले जो कस्टमर्स हैं इनसे कोई प्रॉफिट नहीं कमाया, बल्कि ये दिमाग खा जाते हैं हमारे एग्जीक्यूटिव का। आठ घंटे में से दो घंटे ये नॉन प्रॉफिटेबल कस्टमर हमारे एग्जीक्यूटिव को फोन करके दुखी करते हैं। इनकम कुछ होती नहीं, एग्जीक्यूटिव का टाइम खाकर हमारी कॉस्ट को बेकार कर देते हैं, क्योंकि एग्जीक्यूटिव को बैंक क्या दे रहा है? सैलरी। समझ गए? तो यह है तीसरा तरीका इनकम को एनालाइज करने का। तो ऐसे मल्टीपल तरीके हैं जो इस बुक के अंदर हम पढ़ेंगे, और ये डिसीजन होता है एंटिटी का कि कौन सा वाला तरीका उनके लिए फायदेमंद है। कुछ लोग करते हैं प्रोडक्ट वाइज, कुछ लोग करते हैं कस्टमर वाइज, और कुछ लोग वैसे ही एक ओवरऑल व्यू निकालते हैं। तो बात करते हैं सबसे पहले मेथड नंबर वन की। ध्यान देना जरा, यहां पर एक बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि कोई भी <coughs> कोई भी डिसीजन लेने के लिए दिमाग का इस्तेमाल करना बहुत जरूरी है। ये सब बातें हैं डिसीजन मेकिंग की। सही डिसीजन ले लिया और जिंदगी में आगे बढ़ने की चाहत है तो बात जरूर बनेगी। एक छोटी सी कहानी मुझे यहां पर याद आ रही है, वो मैं आपको बताता हूं। एक बार एक बार एक फायर ब्रिगेड वाले व्यक्ति को, समझते हैं ना फायर ब्रिगेड, जहां आग लग जाए वहां आग बुझाने जाते हैं। तो एक फायर ब्रिगेड वाले व्यक्ति को एक लेडी का कॉल आया। एक लेडी ने कॉल किया रात को दो बजे। रात को दो बजे लेडी ने इसे कॉल किया। ये कौन है? फायर ब्रिगेड वाला बंदा। और लेडी ने बोला कि मैं मैं किसी घर के अंदर फंसी हुई हूं और किसी ने मेरे सर पर चोट मारी है, मतलब हमला किया है पीछे से, तो मुझे बचा लो वरना कुछ समय के अंदर मैं मर जाऊंगी। ये बात किसको बोली? फायर ब्रिगेड वाले इस व्यक्ति को।
अब इस व्यक्ति के मन में पूरा मन था कि हाँ भाई मैं इस लेडी को बचाऊंगा। ये बड़ा इमोशनल हो गया। इसका नाम रख लेते हैं यार, इसका नाम रख लेते हैं राम, रख लेते हैं राम, चलो राम। तो राम बड़ा इमोशनल हो गया। तो राम ने लेडी को बोला कि आप अपना एड्रेस बताइए, मैं तुरंत अभी पहुंच रहा हूं। लेडी ने बोला मुझे अपना एड्रेस याद नहीं आ रहा, किसी ने मेरे सर पे चोट मारी है तो मैं अपना एड्रेस याद नहीं कर पा रही हूं, मुझे याद नहीं आ रहा। तो राम ने बोला ठीक है, आपको अपना एड्रेस याद नहीं आ रहा तो एक काम करिए, आप जिस फोन से मुझे फोन कर रही हैं उस फोन में चेक करो, कहीं आपने अपने घर का नंबर सेव कर रखा हो, कहीं आपने अपने घर का नंबर सेव कर रखा हो। तो लेडी ने अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर अपने घर के नंबर को तलाश करने की कोशिश की कि भाई कोई नंबर मिल जाए, तो उसको नहीं मिला। तो उसने बोला फायरमैन को कि भाई नंबर नहीं मिल रहा है। तो फायरमैन ने फिर पूछा कि, तो फायरमैन ने फिर क्या कोशिश करी कि फायरमैन ने जिस मोबाइल नंबर से लेडी कॉल कर रही थी वो नंबर टेलीफोन कंपनी को फॉरवर्ड कर दिया और टेलीफोन कंपनी को बोला कि आप मोबाइल नंबर के बेस पर एड्रेस को बताओ। तो मोबाइल कंपनी ने पूरी कोशिश कर ली और वो उस टेलीफोन नंबर से एड्रेस को नहीं बता पा रहे। तो अब प्रॉब्लम क्या है, लेडी अपना एड्रेस खुद नहीं बता पा रही, अपना मोबाइल नंबर वो खुद नहीं बता पा रही, मतलब मोबाइल नंबर मतलब घर का मोबाइल नंबर, मतलब किसी और घर पे रहते हैं तो वहाँ का मोबाइल नंबर ताकि पता लग जाए, और जो टेलीफोन कंपनी है वो उसका एड्रेस ट्रैक नहीं कर पा रही। तो फायरमैन बड़ा परेशान हुआ, लेकिन वो दिल से चाहता था कि इस लेडी को बचाया जाए। तो फायरमैन ने पूछा कि आपका नाम क्या है। फायरमैन ने पूछा कि आपका नाम क्या है। तो लेडी बोली कि मेरे सर पर इतनी तेजी चोट मारी गई कि मुझे अपना नाम भी याद नहीं आ रहा है। तो फायरमैन इस पर शॉक्ड हो गया कि बताओ लेडी को नाम भी याद नहीं आ रहा तो कैसे बचाएं इसको। बट फायरमैन के मन में ये बात थी कि लेडी को बचाना तो है। तो उसने फायरमैन ने एक सवाल और पूछा कि आप ये बताओ अभी आपको क्या दिख रहा है, आपके आसपास में क्या है, क्या चीज़ है। तो लेडी ने बोला कि मुझे खिड़की दिख रही है। क्या दिख रही है? विंडो। तो फायरमैन ने बोला बहुत अच्छी बात, अच्छा ये बताओ ये जो विंडो है, ये जो खिड़की है, ये किस शेप में है? तो लेडी ने बताया कि ये जो विंडो है ये रेक्टेंगुलर के शेप में है, इस प्रकार से है। तो फायरमैन ये बात सुनकर ये जान गया कि हमारे इस सिटी के ओल्ड एरिया में ये लेडी रहती है, क्योंकि ओल्ड एरिया के अंदर ओल्ड तरीके के घर थे, पुराने तरीके के घर थे, और पहले के टाइम पर इस प्रकार की खिड़कियां ही वहां पर लोग लगाया करते थे। तो इतनी सी जानकारी से फायरमैन इस बात को जान गया कि हाँ भाई ये लेडी न्यू एरिया में नहीं है, जहां पर जिस एरिया के अंदर नए घर बने हैं आज की डेट में उनमें नहीं है, ये ये ओल्ड सिटी के अंदर है जहां पर घर पुराने ढंग से बने हुए हैं। इस बात को जान लेने के बाद फायरमैन ने उस लेडी से बात करना कंटिन्यू रखा ताकि वो लेडी बेहोश ना हो जाए, उसको एक भरोसा रहे कि हाँ ये आएगा। अब इसने क्या करा फायरमैन ने कि बारह फायर ट्रक, बारह फायर ट्रक पूरे ओल्ड एरिया के अंदर अलग अलग लेन में जाने के लिए परमिशन दे दिए कि भाई लेन नंबर वन में आप जाओ, लेन नंबर टू में आप जाओ, लेन नंबर थ्री में आप जाओ। तो ऐसे करके बारह ट्रक हर लेन में अलग अलग इसने भेज दिए। अब हुआ क्या कि फायरमैन लेडी से बात कर रहा था, तो लेडी से बात करते करते फायरमैन को फोन में अपने किसी एक ट्रक के सायरन की आवाज सुनाई दी।
देख रहे हैं आप, कनेक्ट हो रहा है। सायरन की आवाज फोन में सुनाई दी तो फायरमैन समझ गया कि कोई एक ट्रक इन बारह में से ऐसा है जो लेडी के घर के आसपास तक पहुंच चुका है। लेडी अपना घर नहीं बता पा रही, लेकिन ये ट्रक उसके घर के आसपास पहुंच चुका है। अब फायरमैन ने क्या दिमाग लगाया, उसने ट्रक नंबर वन को बोला कि अपना सायरन बंद कर दो। तो ट्रक नंबर वन ने अपना सायरन बंद कर दिया, फिर भी आवाज फोन में आ रही थी। इसका मतलब ये ट्रक नंबर वन नहीं था। ऐसे ट्रक नंबर दो को बोला कि अपना सायरन बंद कर दो, फिर भी फोन में आवाज आ रही थी। इसका मतलब है ट्रक नंबर दो भी ये नहीं था। तो ऐसे करते करते इस फायरमैन ने लगभग सभी ट्रकों को सायरन को बंद करा दिया और जो ट्रक नंबर बारह था उसका सायरन उसका सायरन बज रहा था और वो फोन के अंदर सुनाई दे रहा था। तो फायरमैन समझ गया कि ये ट्रक नंबर बारह है जो कि लेन नंबर बारह में गया है। इसका मतलब है कि जो लेडी है लेन नंबर बारह के अंदर किसी ना किसी घर में फंसी हुई है। फायरमैन बिल्कुल चाहता था कि मैं लेडी की मदद करूं। तो देख रहे हैं आप किस प्रकार से छोटी सी इंफॉर्मेशन से और कर दिखाने के जज्बे से वो कैसे लेडी तक पहुंच रहा है। तो अब वो ये बात जान चुका था कि ये लेडी लेन नंबर बारह में किसी एक घर के अंदर है। अब सवाल ये था कि इसके घर तक कैसे पहुंचा जा सके। रात का वक्त था, तो फायरमैन ने अपने उस ट्रक नंबर बारह के ड्राइवर को बोला कि आप अपने ट्रक में से लाउड स्पीकर निकालो और लाउड स्पीकर निकालकर इस लेन नंबर बारह के अंदर अनाउंसमेंट करो और बता दो सभी लोगों को कि इस लेन नंबर बारह के अंदर एक लेडी है किसी घर के अंदर जिसकी विंडो की लाइट जली हुई है और वो बहुत परेशान है, इसलिए उसको हमें ट्रैक करना है। उसको ट्रैक करने के लिए इस व्यक्ति ने, जो ट्रक का व्यक्ति था, उसने लाउड स्पीकर से अनाउंसमेंट किया कि बाकी सभी लोग अपने घरों की लाइटें बंद कर दें, अपने घरों की लाइटें बंद कर दें। अब देखा आपने, जैसे ही लाइन नंबर बारह के अंदर सब लोगों ने अपने घरों की लाइटें बंद कर दी तो पूरे लाइन नंबर बारह के अंदर सिर्फ एक ही घर में, एक ही घर के अंदर लाइट जल रही थी। और तुरंत फायरमैन का जो ड्राइवर था वो समझ गया कि यही वो घर है जिसके अंदर लेडी फंसी हुई है। तुरंत वो उस बिल्डिंग में पहुंचे और लेडी को वहां से रेस्क्यू कराया। दो हफ्ते बाद उस लेडी का ट्रीटमेंट चला। दो हफ्ते बाद उस लेडी ने फुल्ली रिकवर किया और उसके बाद वो स्वस्थ हो गई, ठीक हो गई और उसने उस फायरमैन को बहुत बहुत थैंक यू बोला। तो देखा आपने किस प्रकार से फायरमैन ने किस प्रकार से फायरमैन ने कम से कम इंफॉर्मेशन में एक सही डिसीजन लेते हुए लेडी को ढूंढ निकाला, बिना उसका एड्रेस जाने, बिना उसका मोबाइल नंबर जाने, बिना उसकी लोकेशन ट्रेस किए, मतलब सिर्फ और सिर्फ इस बेस पर कि वो करना चाहता था, लेडी को बचाना चाहता था। इसी प्रकार से होता है लाइफ के अंदर। हमें तीन मेथड पता है प्रॉफिट को एनालाइज करने के लिए। कौन से वाला मेथड आपकी एंटिटी के लिए सुटेबल है ये आपको सोचना पड़ेगा। आपको खुद डिसाइड करना होगा कि किस तरीके से कंपनी की बेस्ट परफॉर्मेंस और उन रीजंस को आइडेंटिफाई किया जा सकता है जिसकी मदद से प्रॉफिट को इंक्रीज और किया जा सके। अगर लॉस हो रहा है तो लॉस को कम करके प्रॉफिट में कन्वर्ट किया जा सके। तो यह है तरीका नंबर वन पढ़ेंगे हम। तो तरीका नंबर वन पे आ जाते हैं। तरीका नंबर वन है आपका strategic analysis of operating income. इसे बोलता हूं तरीका नंबर वन। पिछले साल एक लाख यूनिट्स बनाकर कंपनी ने बेची और मान लीजिए मुनाफा कमाया एक लाख रुपए, मान लीजिए मुनाफा कमाया एक लाख रुपए।
करंट ईयर के अंदर डेढ़ लाख यूनिट्स इस कंपनी ने बनाकर बेची और मुनाफा कमाया मान लीजिए एक लाख बीस हजार रुपए। तो बताइए यहां पर क्या हुआ है? यहां पर बीस हजार का इंक्रीज हुआ है। क्या हुआ है? बीस हजार का इंक्रीज। तो भाई बात तो बड़ी अच्छी है, कंपनी का प्रॉफिट बढ़ गया तो अच्छी बात है, लेकिन प्रॉफिट बढ़ने के पीछे रीजन क्या है इसको आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है। असफल हो तब भी रीजन ढूंढे और अगर सफल हैं तब भी रीजन ढूंढे। रीजन ढूंढना बहुत जरूरी है, आपको पता तो हो कि आखिर वो क्या चीज है जिसकी वजह से ऐसी सफलता मिली है। तो देखिए यहां पर है तीन पैरामीटर। सबसे पहला पैरामीटर है पैरामीटर है ग्रोथ पैरामीटर, दूसरा पैरामीटर है प्राइस रिकवरी पैरामीटर और तीसरा पैरामीटर है प्रोडक्टिविटी पैरामीटर। तीनों पैरामीटर के अंदर डिटेल में बात करेंगे, डिटेल में समझेंगे एक्चुअल में कैसे ये पैरामीटर बने, और आपको यहां पर मैं वो बताऊंगा जो आपको बुक में नहीं मिलेगा। देखो बुक के अंदर ग्रोथ पैरामीटर को निकालने के फॉर्मूले तो दिख ही रहे हैं आपको, इसके पीछे का रीजन कि आखिर ये ऐसा ही क्यों है ये मैं आपको बताऊंगा डिटेल के अंदर। सबसे पहले बात करते हैं ग्रोथ पैरामीटर की। तो ग्रोथ पैरामीटर क्या है? ग्रोथ पैरामीटर है change in profit due to change in quantity sold. Units sold में परिवर्तन आने की वजह से प्रॉफिट में परिवर्तन, इसी को बोलते हैं ग्रोथ पैरामीटर। यानी कि यूनिट्स बढ़ गई, यूनिट्स घट गई, इससे प्रॉफिट में क्या इंपैक्ट आ गया, इसको बोलेंगे ग्रोथ पैरामीटर का इफेक्ट। आपको लग रहा होगा सर ग्रोथ मतलब तो बढ़ना ही चाहिए, ग्रोथ में भी पॉजिटिव, ग्रोथ में भी नेगेटिव। पिछले साल के मुकाबले ज्यादा बेची पॉजिटिव ग्रोथ, पिछले साल के मुकाबले कम बेची नेगेटिव ग्रोथ। तो ग्रोथ हो मतलब यूनिट्स बढ़ने से या घटने से प्रॉफिट में बढ़े या घटे कितना, इस बात को आइडेंटिफाई करता है ग्रोथ पैरामीटर। पिछले साल अगर एक लाख यूनिट्स बनाकर बेची थी और इस साल ये बढ़कर हो गई है डेढ़ लाख यूनिट्स। कितनी? डेढ़ लाख यूनिट्स। तो ये जो पचास हजार यूनिट्स एक्स्ट्रा बना के बेची है, इसका प्रॉफिट में क्या इफेक्ट है, इसको बोलते हैं ग्रोथ पैरामीटर का इफेक्ट। अच्छा, अब बताइए जरा, जब यूनिट्स ज्यादा बिकी हैं तो प्रॉफिट पर इंपैक्ट कैसे कैसे पड़ेगा? देखो, सबसे पहला इंपैक्ट तो पड़ेगा सेल्स रिवेन्यू के ऊपर। सेल्स रिवेन्यू के ऊपर अगर एक लाख यूनिट्स की जगह डेढ़ लाख यूनिट्स बेची, यानी पचास हजार यूनिट्स एक्स्ट्रा बेची हैं, तो एक्स्ट्रा पचास हजार यूनिट्स को बेचकर सेल पर इंपैक्ट पड़ा होगा। सेल पर जो इंपैक्ट पड़ा है, सेल्स रेवेन्यू में जो इंपैक्ट पड़ा है, उससे प्रॉफिट पर इंपैक्ट पड़ा होगा। तो इसको बोलते हैं हम रिवेन्यू इफेक्ट ऑफ ग्रोथ। क्या बोलते हैं? Revenue effect of growth. दूसरी बात, जब एक लाख यूनिट से बढ़ाकर डेढ़ लाख यूनिट्स बनाकर बेची, इसका मतलब है स्केल ऑफ ऑपरेशन बढ़ गया, स्केल ऑफ ऑपरेशन बढ़ गया। अच्छा, स्केल बढ़ गया तो स्केल बढ़ने पर क्या कॉस्ट कम होती है? हाँ जी, जब स्केल बड़ा हो जाता है तो कॉस्ट कम हो जाती है। तो इसका इंपैक्ट वेरिएबल कॉस्ट पे पड़ता है, इसका इंपैक्ट वेरिएबल कॉस्ट पे पड़ता है। ज्यादा प्रोडक्शन करने से वेरिएबल कॉस्ट कम भी हो सकती है। इसको बोलते हैं variable cost effect of growth. क्या बोलते हैं? Variable cost effect of growth. अच्छा, तीसरा एक और इंपैक्ट है और वो है फिक्स कॉस्ट पर। भाई इस साल एक लाख यूनिट्स की जगह डेढ़ लाख यूनिट्स बनाकर बेची, एक्स्ट्रा पचास हजार यूनिट्स बनाकर बेची, तो क्या आपको नई मशीनें खरीदनी पड़ी? क्या आपको नई मशीनें रेंट पर लेनी पड़ी? क्या आपको नया वेयर हाउस रेंट पर लेना पड़ा? इसका मतलब है ज्यादा यूनिट्स बेचने से फिक्स कॉस्ट में हलचल होती है और फिक्स कॉस्ट में अगर हलचल हो तो प्रॉफिट में भी हलचल होगी। तो यह है आपका third fix cost effect of growth. समझ में आई बात? एक सेकंड जरा पानी पी लेता हूं। तो बात समझ में आ गई। सेल बढ़ने से या घटने से प्रॉफिट पर इंपैक्ट तीन वजह से पड़ सकता है। पहली वजह सेल्स रेवेन्यू का बढ़ जाना घट जाना। दूसरी वजह वेरिएबल कॉस्ट का बढ़ जाना घट जाना, क्योंकि बड़े स्केल पर प्रोडक्शन हो रहा है तो मे बी वेरिएबल कॉस्ट कम हो जाए। तीसरा इफेक्ट फिक्स कॉस्ट में इंक्रीज डिक्रीज हो जाए, फैक्ट्री नई खरीदनी पड़ जाए, नई मशीन रेंट पे लेनी पड़ जाए, नई मशीन खरीदनी पड़ जाए, उसका डेप्रिसिएशन। तो यूनिट्स बढ़ाने से या घटाने से तीन जगह इंपैक्ट पड़ता है, सेल्स रेवेन्यू पर, वेरिएबल कॉस्ट पर, फिक्स कॉस्ट पर। इन तीनों पर अगर हलचल होगी तो प्रॉफिट में हलचल होगी, और इन तीनों की हलचल को मैं अगर जोड़ दूं तो इसे बोलेंगे ग्रोथ पैरामीटर से होने वाली प्रॉफिट में हलचल। ग्रोथ पैरामीटर से होने वाली प्रॉफिट में हलचल। जब कंपनी ग्रोथ पैरामीटर का इफेक्ट प्रॉफिट पर एनालाइज कर लेगी तो कंपनी को यह मालूम पड़ जाएगा कि यूनिट्स ज्यादा बेचने से क्या फायदा है, क्या असर पड़ता है प्रॉफिट के ऊपर। अच्छा, यूनिट्स ज्यादा बिकी, इसमें हमारा योगदान है या मार्केट का योगदान है? ध्यान देना मेरी बात को, यूनिट्स ज्यादा बिकी इसमें हमारा योगदान है या, अ, इंडस्ट्री का योगदान है? सर क्या मतलब? अगर ज्यादा यूनिट्स बिकी उसके पीछे रीजन है प्रोडक्ट के अंदर के फीचर्स।
दम है प्रोडक्ट में। तो भाई सेल इंक्रीज होने का रीजन है फीचर्स, फीचर्स को बनाए रखना। दूसरा, सेल बढ़ गई सर अचानक से, ना जाने क्यों। हो सकता है मार्केट में कोई चेंज आ गया हो। हाँ, मार्केट में कोई चेंज आ गया हो। जैसे अभी देखो आप लॉकडाउन के टाइम पर मैक्सिमम चीजें ऑनलाइन होने लग गई है। आजकल सिंगिंग क्लास भी ऑनलाइन होती है, एक्टिंग क्लास भी ऑनलाइन होती है। सोचिए, पहले सिंगिंग एक्टिंग क्लास तो ऑफलाइन ही हुआ करती थी, फेस टू फेस हुआ करती थी, बट अब ये क्लासेस भी ऑनलाइन हो रही है। तो देख रहे हैं मार्केट सेगमेंट अपने आप बढ़ रहा है। तो कल को वो टीचर जो फेस टू फेस पढ़ा रहा था सिंगिंग को, एक्टिंग को, अब उसकी सेल बढ़ गई, स्केल बढ़ गया। अच्छा, उसकी सेल बढ़ने के पीछे क्या रीजन है? उसकी काबिलियत। इस केस में मार्केट साइज का बढ़ जाना, मार्केट साइज का बढ़ जाना, ध्यान देना, मार्केट साइज और मार्केट शेयर दोनों में फर्क होता है। मार्केट साइज और मार्केट शेयर दोनों में फर्क होता है। मार्केट साइज बढ़ने से भी प्रॉफिट बढ़ेगा, मार्केट शेयर बढ़ने से भी प्रॉफिट बढ़ेगा। मार्केट साइज बढ़ गई, इसमें कंपनी का कोई योगदान नहीं है। कल को वो व्यक्ति face to face acting classes दिया करता था, अब जमाना हो गया ऑनलाइन, उसको फायदा हो गया, तो मार्केट साइज बढ़ गया। अच्छा, मार्केट साइज बढ़ने से उसका रेवेन्यू बढ़ गया, प्रॉफिट बढ़ गया। हाँ, तो ये चीज उसके हाथ में है क्या? नहीं। लेकिन मार्केट शेयर अगर बढ़े तब उसका योगदान है। मार्केट शेयर अगर बढ़े तो उसका योगदान है। मार्केट शेयर कब बढ़ेगा? जब उसकी एक्टिंग क्लासेस में दम होगा, वो लाइव क्लास देकर इतनी बेहतरीन एक्टिंग सिखा देगा तो मजा आ जाएगा। देखो अब ऑनलाइन क्लासेस का फायदा देखो आप, कल तक लोग एक्टिंग सीखने के लिए हिंदुस्तान के बाहर जाया करते थे, मे बी भविष्य में ऐसा हो कि वो घर बैठे बैठे बाहर के किसी एक्टर से, डायरेक्टर से या किसी टीचर से इंडिया में क्लास ले ले। सोचो, हमारे इंडिया के अंदर में भी कुछ लोग हैं जो फिल्म इंडस्ट्री में एक्टर्स को बैन कर देते हैं, बट बाहर तो बड़ी अपॉर्चुनिटीज है, है ना। हमारे यहाँ पर फिल्मों में हीरो कौन बनता है? जो दिखने में स्मार्ट हो, लंबा चौड़ा तगड़ा, है ना, अच्छा फेस कट, गोरा। लेकिन इंडिया के बाहर क्या कल्चर है? वहां पर टैलेंट है कैरेक्टर की, एक्टिंग की। एक्चुअल में कैसी एक्टिंग करते हो? वहां पर लुक को लेके काम नहीं मिलता, वहां पर काम को देख के काम मिलता है। और यहां पर लुक पहले काम बाद में, और वहां पर काम पहले लुक बाद में। तो वो लोग जो इंडिया के अंदर हैं, भगवान ने लुक नहीं दिया बट दम है उनके अंदर। तो ऐसे लोग अगर कोई अपॉर्चुनिटी बाहर देखना चाहें तो पॉसिबिलिटी है आज की डेट में। हाँ जी, पॉसिबिलिटी है। बाहर के बहुत सारे इंस्टीट्यूट इंडिया में आजकल ऑनलाइन क्लासेस लेने लगे हैं। हाँ जी, लेने लगे हैं। तो ये क्या है? मार्केट साइज का बढ़ जाना। वो मिस्टर जॉन जो पहले अमेरिका में ही एक्टिंग क्लासेस दिया करता था, अब वो वहां बैठे बैठे इंडिया में भी एक्टिंग क्लासेस दे रहा है। अच्छा भाई साहब, मार्केट साइज बढ़ गया, मार्केट साइज बढ़ गया, इसके कारण से उसको प्रॉफिट हो गया। अच्छा, यहां पर हम क्या निकाल रहे हैं?
बताओ यहां पर जो रिवेन्यू इफेक्ट है उसमें क्या आएगा, मार्केट साइज या मार्केट शेयर? सोच के बताना, मार्केट साइज या मार्केट शेयर? इसमें दोनों है। मार्केट साइज से बढ़ेगा तो वो भी इसमें आएगा, मार्केट शेयर से बढ़ेगा तो वो भी इसमें आएगा। अच्छा, यानी कि ग्रोथ पैरामीटर का इफेक्ट इनकम पे निकाल लेने के बाद भी अगर आप चाहें तो इसको दो पार्ट में तोड़ सकते हैं, एक ड्यू टू मार्केट शेयर, दूसरा ड्यू टू मार्केट साइज। अगर मार्केट शेयर बढ़ने से प्रॉफिट बढ़ा है मतलब कंपनी के प्रोडक्ट में फीचर्स हैं, काबिलियत है। लेकिन अगर प्रॉफिट बढ़ने का रीजन है मार्केट साइज का बढ़ना, तो ये कंपनी के हाथ में नहीं है। मार्केट साइज बढ़ भी सकती है, घट भी सकती है। जैसे फेस टू फेस की मार्केट साइज घट गई है तो वो टीचर जो सिर्फ फेस टू फेस करते हैं, एक्टिंग क्लासेस, टीचिंग क्लासेस, उनकी इनकम कम हो जाएगी। तो ये है एनालिसिस कि आखिर क्यों प्रॉफिट में चेंज आया। तो ये था पहला reason, growth parameter, growth component. और ग्रोथ कंपोनेंट के तीन इफेक्ट थे, सेल पर इफेक्ट, वेरिएबल कॉस्ट पर इफेक्ट एंड फिक्स कॉस्ट पर इफेक्ट। आइए फॉर्मूले पढ़ लेते हैं। <coughs> रिवेन्यू इफेक्ट का फॉर्मूला है actual unit sold, actual units of output sold in current year, इस साल कितनी यूनिट्स बेची, minus actual units of output sold in last year, पिछले साल कितनी यूनिट्स बेची, दोनों का difference multiplied by selling price in, in last year. Last year sir, last year क्यों? इसका जवाब मैं दूंगा अभी। आगे बढ़ते हैं। Variable cost effect, units of input required to produce current year output in last year. जो आउटपुट इस साल बनाया लास्ट ईयर बनाते तो कितनी यूनिट्स की रिक्वायरमेंट थी, minus actual units of input used to produce last year output. पिछले साल जो प्रोडक्शन आपने पिछले साल किया उसको बनाने में कितने यूनिट्स लगे, दोनों का difference multiplied by input price. Price sir, price क्या है? अरे भैया वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट, समझ गए। बट ये भी क्या लिखा इन लास्ट ईयर। सर फिर से वही सवाल, लास्ट ईयर लास्ट ईयर क्यों आया यहां पर, यहां पर करंट ईयर क्यों नहीं आया सर? इसके बारे में बताऊंगा मैं भी आपको। तीसरा आपका fix cost effect of growth, actual units of capacity in last year if adequate to produce current year's production in last year. अगर इस साल जो प्रोड्यूस किया लास्ट ईयर प्रोड्यूस करना होता तो हम उतने यूनिट्स प्रोड्यूस करने की कैपेसिटी रखते थे, actual units minus actual units of capacity in last year multiplied by price per unit. Sir फिर से प्राइस आ गया, कोई बात नहीं, लिख लो fix cost per unit of capacity in last year. Sir तीनों में last year last year last year क्यों आ रहा है, इसमें करंट ईयर क्यों नहीं आ रहा? तो सुनो अब इसका जवाब। इसका जवाब है component number 2, price recovery component. यहां पर हम प्राइस की बात करेंगे। अच्छा, प्राइस मतलब प्राइस मतलब या तो प्राइस पेड होगा या फिर प्राइस रिसीव्ड होगा। अच्छा, प्राइस रिसीव्ड मतलब selling price per unit, price paid मतलब variable cost plus fix cost, variable cost and कर लीजिए, ये प्लस नहीं है, variable cost and fix cost. ओहो, यानी कि प्राइस की वजह से, प्राइस बोले तो सेलिंग प्राइस ना, selling price variable cost fix cost, क्योंकि price means price paid, price received, received बोले तो सेलिंग प्राइस पर यूनिट, और प्राइस पेड मतलब variable cost and fix cost. तो प्राइस की वजह से प्रॉफिट में जो इंपैक्ट पड़ा उसको हम प्राइस रिकवरी कंपोनेंट में निकालते हैं, उसको हम प्राइस रिकवरी पैरामीटर में निकालते हैं। इसी वजह से हम ग्रोथ कंपोनेंट के अंदर लास्ट ईयर का प्राइस ले रहे थे, लास्ट ईयर की सेलिंग प्राइस, लास्ट ईयर की variable cost per unit, last year की फिक्स कॉस्ट पर यूनिट, क्योंकि selling price, variable cost per unit and fix cost per unit में डिफरेंस की वजह से प्रॉफिट पर जो इंपैक्ट पड़ा उसको हम पैरामीटर नंबर दो में तोड़ते हैं। समझ में आ गई बात? अच्छा मुझे बताओ, प्राइस रिकवरी पैरामीटर का इंपैक्ट किन किन पे पड़ेगा? सर तीनों पे पड़ेगा। तीनों पे किस पे? तो भाई एक आपका रिवेन्यू पे पड़ेगा, सेल्स रिवेन्यू पे, एक आपका वेरिएबल कॉस्ट पे पड़ेगा, एक आपका फिक्स कॉस्ट पे पड़ेगा। बिल्कुल सही कहा जी आपने, एक पड़ेगा रिवेन्यू पर, एक पड़ेगा वेरिएबल कॉस्ट पर और एक पड़ेगा फिक्स कॉस्ट पर। तो ये रहा आपका रिवेन्यू इफेक्ट, ये रहा आपका variable cost effect of price recovery और ये रहा आपका fix cost effect of price recovery. लिख दो जरा इस बात को। अच्छा यहां तो लिखा हुआ है revenue effect of price recovery, यहां पे लिख देता हूं variable cost effect of price recovery and fix cost effect of price recovery. समझ गए? प्राइस में चेंज होने का इंपैक्ट यहां निकालेंगे। अच्छा कैसे निकालेंगे? तो भाई सिंपल सी बात है, प्राइस में अगर डिफरेंस है तो वो निकालना पड़ेगा। जैसे difference in selling price, selling price in current year minus selling price in last year, difference in variable cost, तो variable cost in current year minus variable cost in previous year, difference in fixed cost, तो price per unit of capacity in current year, basically बोले तो fixed cost per unit minus fixed cost per unit of previous year. अच्छा multiplied by actual units sold in current year, units required to produce current year output in last year, और थर्ड है actual units of capacity in last year if adequate to produce current year's output in last year. कुल मिलाकर बात यह है कि जो भी, जो भी देखो जो भी यहां पे लेफ्ट साइड में आया था वो वहां पे राइट साइड में आ गया। ये बताया मैंने आपको याद करने का तरीका। इस फॉर्मूले के अंदर कई बार स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाता है कि कौन सी चीज कहां पर आएगी, तो ध्यान देना जरा। एक्चुअल इनपुट सोल्ड ये आगे लेफ्ट वाला राइट के अंदर, और फिक्स कॉस्ट वाला भी वहां पे आ जाएगा राइट के अंदर। इसका एक्सप्लेनेशन क्या है? इसका एक्सप्लेनेशन बड़ा सिंपल है। प्राइस ज्यादा लिया कम लिया, प्राइस कम पे किया या ज्यादा पे किया, इसके चलते प्रॉफिट में क्या इफेक्ट आया, इसको बोलते हैं प्राइस रिकवरी कंपोनेंट या प्राइस रिकवरी पैरामीटर का इनकम पर इफेक्ट। तो ये हो गया इफेक्ट नंबर दो। अब बात करते हैं इफेक्ट नंबर तीन, और इसका नाम है प्रोडक्टिविटी कंपोनेंट। जरा ध्यान देना, यहां पर मैं आपसे ही पूछूंगा एक सवाल, <coughs> प्रोडक्टिविटी का मतलब क्या होता है? पिछले साल एक घंटे में, पिछले साल एक घंटे में वर्कर चार यूनिट्स प्रोड्यूस किया करता था, इस साल उसी एक घंटे में पांच यूनिट्स प्रोड्यूस किया करता है। क्या बोलोगे आप? प्रोडक्टिविटी बढ़ गई। कितनी बढ़ी? बीस परसेंट। बीस परसेंट प्रोडक्टिविटी बढ़ गई। अच्छा, प्रोडक्टिविटी बढ़ने से या प्रोडक्टिविटी घटने से कहां कहां पर इंपैक्ट पड़ेगा? तो ध्यान देना जरा, रेवेन्यू पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा? नहीं, प्रोडक्टिविटी का इंपैक्ट रेवेन्यू पर नहीं पड़ेगा। प्रोडक्टिविटी का इंपैक्ट कॉस्ट पे पड़ता है, variable cost and fixed cost. ऐसा क्यों? क्योंकि यूनिट्स अगर ज्यादा बनी, ज्यादा बनी, ज्यादा बिकी, तो वो इफेक्ट तो ग्रोथ पैरामीटर में आ गया। प्रोडक्टिविटी से असर कहां पड़ेगा? प्रोडक्टिविटी से असर पड़ेगा कॉस्ट के ऊपर, सेल के ऊपर असर नहीं पड़ेगा। अगर इस साल मेरे यहां पर वर्कर ने अच्छा काम किया और मैंने एक भी यूनिट्स नहीं बेची तो कहां पड़ेगा इफेक्ट? सिर्फ और सिर्फ कॉस्ट पर। अच्छा, एक यूनिट बेची तो कहां पड़ेगा इफेक्ट? तभी कॉस्ट पर पड़ेगा। क्यों? क्योंकि प्रोडक्टिविटी का मतलब है वर्कर के काम करने की स्पीड से। तो वर्कर प्रोडक्शन करता है, सेल्स नहीं करता। तो प्रोडक्टिविटी का इंपैक्ट सेल्स रेवेन्यू पर नहीं पड़ता, रेवेन्यू पे पड़ता है दो चीजों का effect. Number one selling price, number two unit sold. और ये दोनों ही पैरामीटर हम ऊपर दो में कवर कर चुके हैं, ग्रोथ में कवर कर लिया, प्राइस रिकवरी में कवर कर लिया, बचा ही नहीं कुछ। तो प्रोडक्टिविटी में इंपैक्ट सिर्फ दो चीजों पर पड़ता है, वेरिएबल कॉस्ट में एंड फिक्स कॉस्ट में। तो ध्यान देना जरा, यहां पर आपको दो ही इफेक्ट मिलेंगे, ये रहा आपका फिक्स कॉस्ट और ये रहा आपका वेरिएबल कॉस्ट। तो लिख दूं जरा, variable cost effect, variable cost effect of productivity, और ये है आपका fix cost Effect of productivity. समझ गए ना बात, क्यों रेवेन्यू पे असर नहीं पड़ता? अच्छा, रेवेन्यू पे असर दो चीजों का पड़ता है सिर्फ, सेलिंग प्राइस का, यूनिट सोल्ड का। ये दोनों ही पॉइंट ऊपर आ गए। सेलिंग प्राइस वाला पॉइंट प्राइस रिकवरी में आ गया, यूनिट सोल्ड वाला ग्रोथ में आ गया। तो यहां पर क्या बचा? कुछ कुछ भी नहीं बचा। प्रोडक्टिविटी का इम्पैक्ट किससे पड़ता है? कॉस्ट पर। अगर वर्कर अच्छा अच्छा प्रोडक्टिव काम करेंगे कॉस्ट कम हो जाएगी, और अगर गलतियां करेंगे बहुत तो पहले एक घंटे में बनती है चार यूनिट, अब एक घंटे में बनती है दो यूनिट, कॉस्ट बढ़ जाएगी। आप बोलोगे सर कॉस्ट क्यों बढ़ेगी, हम वर्कर को पर यूनिट के बेसिस से पे कर रहे हैं। सुनो मेरी बात, पे करना चाहिए, बट इंडिया में क्या वर्कर को पर यूनिट के बेस से पेमेंट मिलती है? नहीं जी नहीं, पेमेंट मिलती है मंथली, पूरे मंथ की पेमेंट मिलती है। किसी महीने में थोड़ा बहुत कम भी करेगा तो कोई बात नहीं, पेमेंट तो पूरी लेकर आएगा घर पर वो। तो ये है आपके दो इफेक्ट। बात करते हैं variable cost effect of productivity. Actual units of input used to produce current year output. इस साल करंट ईयर आउटपुट बनाने में कितने यूनिट्स एक्चुअल में इस्तेमाल किए माइनस करंट ईयर का आउटपुट अगर पिछले साल बनाते तो कितने यूनिट्स इस्तेमाल होते। ये क्या बताएगा? Improvement in productivity multiplied by input price in current year. Input price बोले तो वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट। समझ गए फॉर्मूला? अच्छा जी, अब आते हैं fixed cost effect of productivity. Actual units of capacity in current year, इस साल कितनी यूनिट्स की कैपेसिटी है minus actual units of capacity in last year if adequate to produce current year's production in last year. अगर, अगर कैपेसिटी में कुछ इंक्रीज या डिक्रीज नहीं करना पड़ा है तो फिक्स्ड कॉस्ट इफेक्ट जीरो। अगर प्रोडक्टिविटी बढ़ने से कोई मशीन रिलीज हो गई कि भाई हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ गई है, अब हमें चार नहीं हमें तीन मशीन की रिक्वायरमेंट है, हमें चार नहीं हमें तीन मशीन की रिक्वायरमेंट है, तो ऐसे में उस एक मशीन का बेनिफिट कहां पे आएगा? यहां पर आएगा। Fixed cost effect of productivity. समझ गया फॉर्मूला? तो multiplied by price per unit of capacity in current year. Basically क्या है ये? फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट। तो ये था आपका पहला तरीका जिसकी मदद से जिसकी मदद से एक एंटिटी उन रीजंस को आइडेंटिफाई करती है जिनसे पता पड़े कि प्रॉफिट क्यों बढ़ा या क्यों घटा। कारण ढूंढना बहुत जरूरी है, चाहे सफल हो चाहे असफल हो। अच्छा, कुछ टाइम पहले यूट्यूब पर हमने डाली थी एक वीडियो जहां पर आपको मैंने प्रैक्टिकल तरीका बताया था जिंदगी में इंप्रूव करने का। दो मेथड ओनली। सबसे पहला है बड़ी सोच और दूसरा है स्किल्स को डेवलप करने पे ध्यान दो। ध्यान देना, स्किल्स को डेवलप करने पे ध्यान दो, स्किल्स को, यानी कि अगर पढ़ाई करने का मन नहीं कर रहा तो दो काम कर लो बस, ज्यादा ज्ञान की बातें नहीं, दो काम, बात बन जाएगी इसकी आपसे, आपसे आपकी बात बन जाएगी इससे। पहला है बड़ी सोच, अपने सामने कोई बड़ा अच्छा लक्ष्य रखो। अगर आप गरीब फैमिली में हैं, अभी इनकम कम है फैमिली की, तो ऐसा लक्ष्य रखो कि आप इतनी इनकम कमाओगे सीए बनने के बाद और आप अपने घर की सभी समस्याओं को सॉल्व कर दोगे। तो ये सोच, ये लक्ष्य आपके लिए बड़ा है, आपको मोटिवेट भी करेगा। दूसरी बात, स्किल्स को डेवलप करने पर ध्यान दो। स्किल्स इंप्रूवमेंट कह लीजिए। स्किल्स मतलब क्या? अगर इनकम टैक्स पढ़ रहे हो तो इनकम टैक्स के प्रोविजंस को अप्लाई करने की समझ। अगर costing सब्जेक्ट के केस स्टडी क्वेश्चंस कर रहे हो तो उन केस स्टडी क्वेश्चंस को प्रैक्टिकली तरीके से सॉल्व करने की समझ, बिजनेस की रियल लाइफ प्रॉब्लम्स को एक्चुअल में सॉल्व करने की समझ। तो ये अगर आपने दो पॉइंट डाल दिए, सफलता आपकी जेब में। अब इससे फायदा क्या होगा? जब आप costing पढ़ेंगे तो आप स्किल्स को डेवलप करने के बारे में सोचेंगे, ना कि एग्जाम के बारे में। आप सोचेंगे कि असली में जब कल को मैं कंपनी के अंदर प्रॉफिट को एनालाइज करूंगा तो कैसे एनालाइज करूंगा, कैसे कंपनी को बताऊंगा कि वो कौन सा कारण है जिसकी वजह से आपकी सेल बढ़ी है। जब तक कंपनी को कारण ही पता नहीं होगा, कंपनी कहां काम करेगी, कंपनी को पता ही नहीं है। अब ध्यान देना जरा, अगर यही एनालिसिस आप अपनी स्टडीज में भी डाल देते हो आपको फायदा होगा। अपने आप को ऑब्जर्व करो, अपना डेली चार्ट बनाओ, डेली शेड्यूल बनाओ और चेक करो पिछले एक हफ्ते में या अगले एक हफ्ते का पूरा का पूरा डे वाइज शेड्यूल कि अगले दस दिन में, अगले दस दिन में आप कितने कितने घंटे पढ़ाई करने वाले हो, या फिर पिछले दस दिन में आपने कितने घंटे पढ़ाई की। तो इससे फायदा क्या होगा, आपको पता पड़ेगा कि यार उस दिन मैंने बारह घंटे पढ़ाई करी थी। तो रीजंस को ढूंढने की कोशिश करो, क्यों उस दिन आपने ऐसा क्या पढ़ा कि आपका इंटरेस्ट बन गया, उस दिन आप इतना मतलब टाइम वेस्ट कहां पे नहीं किया आपने, आपने कहां पे टाइम को बचा दिया, आपने टाइम को कहां से बचा लिया। तीसरा, उस दिन आप इतने मोटिवेट क्यों थे, ऐसा क्या हो गया था कि आपको बारह घंटे पढ़ाई कर ली। तो देखो, सफल होने के पीछे भी रीजन मालूम होना चाहिए। अगर सफल हुए और पता ही नहीं क्यों हुए, तो भाई साहब सफलता लंबे समय नहीं टिकने वाली है। और अगर फेल हो गए और रीजन आइडेंटिफाई नहीं किया तब भी गड़बड़ है। फेल हो गए, रीजन करो आइडेंटिफाई, नहीं पढ़ पाए बारह घंटे, नहीं पढ़ पाए दस घंटे, नहीं पढ़ पाए चार घंटे, तो ढूंढो तो सही वो रीजन क्या है, क्यों नहीं पढ़ पा रहे, क्या दिक्कत है। अगर दिक्कत आपके कंट्रोल में है, आप उसे ठीक कर सकते हो तो कर दो ठीक, पहले दिक्कत तो पता चले। दिक्कत जब तक पता नहीं पड़ेगी आप उस पर एक्शन नहीं लेने वाले, ये ह्यूमन नेचर है। दिक्कत, रीजन पता होना चाहिए, चाहे वो रीजन फेलियर का हो, चाहे वो रीजन सफलता का हो, सक्सेस का हो। उम्मीद करता हूं ये video आपको अच्छे से समझ में आई होगी और ये video से आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि कैसे प्रैक्टिकली हम हर चीज़ को बिजनेस में, अपनी डेली स्टडीज़ के अंदर, डेली रूटीन में इंप्लीमेंट करके फ़ायदा उठा सकते हैं। ये जो बातें हैं बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी ऑब्जर्वेशन के बाद बहुत सोच समझ कर बुकों में लिखी और उस बुक से ये आया हमारे स्टडी मैट में, तो हमें एक प्रैक्टिकल नॉलेज को समझने का मौका मिल रहा है इन बुक्स के थ्रू। चलिए मिलते हैं आपसे अपनी अगली video के अंदर। Thank you.